जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इसमें क्या कहा गया है कि ए जो है वो किसी काम को पंद्रह दिन में करता है, बी जो है उसे वो दस दिन में काम करता है। दोनों का एलसीएम निकालूंगा तो एलसीएम मेरे पास थर्टी होगा, पंद्रह दूनी तीस होगा, दस या तीस होगा। अब इन्होंने क्या कहा, इसमें कहा गया है B worked at it for eight days, B ने इस पर एट डेज तक काम किया तो कितना किया होगा, ट्वेंटी फोर काम किया होगा। तो इसमें से ट्वेंटी फोर अगर मैं माइनस करूँगा तो मेरे पास कितना बचेगा, सिक्स यूनिट बचेगा। अब वो कहता है A finish the remaining work in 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 how many days, तो ये टोटल रिमेनिंग वर्क मेरे पास सिक्स है, एक दिन में टू यूनिट करता है तो इसका मतलब काम कितने दिन में खत्म होगा रिमेनिंग, वो थ्री डेज में काम कंप्लीट होगा, यानी कि ऑप्शन बी। इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।